दोस्तो इस वुडियो में मैं आपको 10 ऐसे प्रापटी बुक्स के बड़ा मैं बताऊंगा जो मैंने खुद पढ़ा है और मुझे लगता है कि आपको भी पढ़ना चाहिए अपने प्रापटी डिलिंग और बहतर बनाने के लिए खासकर नेगोशेशन के टाइम पे सबसे पहला है Gary Keller का बुक The Millionaire Real Estate Agent इन्वेस्टर नहीं एजेंट ये दो अलग अलग बुक है अब दोनों कोई पर सकते हो एक एजेंट के लिए और एक इन्वेस्टर के लिए एजेंट का जो बुक है वो आपको बताता है कि कैसे attitude build करना है lead कैसे generate करना है और investment का जो बुक से वो आपको बताता है कि कैसे property ढूंड ना है अच्छा property कैसे ढूंड ना है ये बुक आपको सिखाता है इस बुक के उपर मैंने complete summary बना के रखा है अब चाहो तो देख सकते हो वो वीडियो मैं आप को नीचे description में देख दूंगा देख लेना इसके बाद आता है getting to yes negotiating agreement without giving in यह पर तीन main चीज author बात करते हैं वो बोलते है कि आप अपने customer को समझो और वो क्या चाहता है उस पर focus करो क्या होता है कि negotiation के time पे ego सामने आता है और ego ही आपका negotiation बिगार देता ह है for example आप एक property बेचना जाते हो 50 लाक रुपे में पर वो जो बायर property खरीदना चाहता है उसे वो 40 लाक रुपे मांग रहा है आप negotiate करते हो इधर उधर करते हो और बीच में आता है 48 एफिल 45 लाक रुपिस आ जाता है पर वह आपे दोनों ही unsatisfied हो जाते हो दोनों तरफ से एक force आता है वो कहता है कि मुझे आप 40 लाक में यह property देदो और आप कहता हो कि नहीं मुझे 50 लाक ही देना होगा जिससे क्या होगा कि long term में relation से बिगार जाएगा और आप उस customer को खो दोगे इसलिए author कहता है कि आप उनके point of view से देखो कि उन्हें क्या लगता है यह property कितना valuable है उनके point of view से देखो जिससे आप उन्हें समझ पाओ और उनके problem को solve कर पाओ आप उहाँ पे एक win-win situation create कर पाओ इसलिए आपके book बढ़ना चाहिए खासकर negotiation के लिए influence the psychology of persuasion one of the best book sales के उपर सबसे भहतरी book यह book आपको पाँच ऐसे influence टेकनीक सिखाएगा जो हर वक्त काम आता है reciprocation, commitment, social proof, liking, scarcity, authority यह छे main principle है influence का जो आप इस्तेबाल कर सकते हो अपने property को बेचने के लिए बहुत जल्दी और उसके साथ-साथ appreciation कभी पढ़ने ना इसे और बहता तरीके से समझने के लिए यह दो book आपको influence में master बना देगा अगर आप इने पढ़ते हो तो मैंने खुद पढ़ा है बहुत बढ़िया है अब वाव करने लगोगे अगर आपने पहले पढ़ा नहीं है तो अगला है sell or be sold by Grant Cardone यह book आपको बताएगा techniques बहुत सारे unique techniques आपको बताएगा खास कर closing techniques की कैसे अपने deal को close करना है यह book आपको यह सिखा देगा बहुत सारे यासे principles है इस book में बहुत सारे tips and tricks है जिसे इस्तेमाल कर सकते हो आप अपने property dealing में यह book आपको बहुत कामा सकता है आप इसे पर सकते हो अपने property को बहुत जल्दी पेचने के लिए 22 laws of immutable marketing यह marketing के पर one of the best book है जो में आज तक पढ़ा है यह थोड़ा पुराना है पर इसका principles आज भी applicable है आज की दुनिया में आप कुछ भी पेचने जा रहे हो यह 22 principle आपको help कर सकता है उससे जल्दी से do try करना उसके बाद आता है how to influence and influence people यह book आपको सिखा देगा कि कैसे लोग आपको पसंद करें इस book में बहुत सरे examples है यह book आपको हिंदी में भी मिल जाएगा आप इसे पढ़ लेना यह book कमाल का है next step the go giver यह book आपको बताता है कि देने से कैसे आपको मिल सकता है यह book आपको अगर आप business कर रहे हो इंसानों के help करने के लिए वो चीज इन डिरेक्टली आपके पास वापस आता रहेगा preference की माध्यम से brand building की माध्यम से trust की माध्यम से विश्वास की माध्यम से लोग आपके पास आएंगे आपसे ही property खरी देंगे अगर आप go giver mentality अपने अंदर install कर लेते हो तो यह book आपको long term में success दिला सकता है इसलिए आपको यह book पढ़ना चाहिए और ego is the enemy इस book एक बार life में एक बार जरूर पढ़ना क्योंकि negotiation का time पे ego सबसे बड़ा रुकावट बन सकता है आप कहते हो कि मुझे 40 lakh में यह property बेदू पर वो कहेगा नहीं मुझे 50 lakh ही देना होगा दोनों में दरार आ जाएगा ego सामने आ जाएगा और वो deal हो नहीं पाएगा आपको इस book का पढ़ना है और identify करना है कि आपके अंदर कौन सा ego है और जो purchase कर रहा है property उसके अंदर कौन सा ego है और कैसे उन सब को control करना है यह book आपको सिखा देगा and lastly never split that difference यह one of the best book है negotiation के उपर last book है आपको यह जरूर पढ़ना चाहिए यह book आपको सिखाता है कि कैसे maximum profit कमाना है उस deal से यह book आपको बताता है Chris Boss ABI के negotiator थे वो criminals के साथ negotiate करते थे और उनसे data निकालवाते थे उन्हों ने यह book लिखा है आपको बहुत काम आ सकता है अगर आप property में dealing करते है यह फिक कुछ भी dealing करते हो यह book आपको maximum profit दिला सकता है अगर आप इन सब को apply करते हो तो आपने जीवन में यह था वो 10 book जो मैंने खुद बढ़ा है जो आपको भी बढ़ना चाहिए as an agent investor if a developer और भी ब झाल